वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। दोस्तों, Sonam Wangchuk को आप जानते हैं। Sonam Wangchuk ने सिख धर्म के बारे में और Sikho के बारे में बहुत बड़ी बातें बोली हैं। वो इस वीडियो के अंदर मैं आपको दिखाने वाला हूं, बताने वाला हूं, लेकिन उसी के साथ मैं आपके साथ सिख धर्म के साथ कुछ और बड़ी घटनाएं भी शेयर करने वाला हूं। सबसे बड़ी जो यहाँ पर खबर आ रही है वो अमेज़न के साथ जुड़ी हुई है। अमेज़न के ऊपर सिख धर्म के जो गुटखा साहिब है उनको ऑनलाइन बेचा जाता है। अमेज़न, फ्लिपकार्ट, इन कंपनियों के ऊपर ऑनलाइन आजकल गुटखों की बिक्री शुरू हो चुकी है।
दोस्तों, जिस समय तक मैंने यह वीडियो रिकॉर्ड किया था उस समय तक गुटखा साहिब की बिक्री हो रही थी, लेकिन जैसे ही वीडियो रिकॉर्ड करके हटे तो इसके बाद से जब मैंने अमेज़न के ऊपर जाकर फिर से सर्च किया तो अमेज़न के ऊपर अब इस समय कोई भी गुटखा साहिब नहीं दिखाई दे रहा है। और अमेज़न ने जितने भी गुटखा साहिब पहले वहां पर सुंदर गुटखा, नितनेम गुटखा अमेज़न की वेबसाइट के ऊपर दिखाई दे रहे थे, उन सभी को उन्होंने अपनी वेबसाइट से हटा दिया है।
दुकानों के अंदर जो इनको गुटखों को बेचते हैं वही लोग आज के समय के अंदर ऑनलाइन अमेज़न और फ्लिपकार्ट के ऊपर भी बेच रहे हैं। तो इसकी जो जांच पड़ताल होनी चाहिए। पुर्तगाल के अंदर ग्रंथी सिंह ने श्री अकाल तख्त साहिब जी के जथेदार जी से अपील की है कि उनकी वहां पर मदद की जाए और गुरुद्वारे का जो लोभी लालची प्रधान है, जो अमृतधारी भी नहीं है, उसको वहां से हटाया जाए और उसके ऊपर पुलिस एक्शन करवाया जाए। इसी के साथ पुणे की एक और घटना थी जो सरदार हरमीत सिंह पिंका जी ने शेयर की थी। पुणे के अंदर किसी बंदे के द्वारा नाइट सूटों के ऊपर, महिलाओं के जो नाइट सूट होते हैं उनके ऊपर गुरबाणी की पंक्तियां लिखकर उन्हें बेचा जा रहा था। इसी के साथ मैं आपको आज की सबसे बड़ी खबर बताने वाला हूं कि भारत के अंदर तेलंगाना है, तेलंगाना के अंदर एक गच्चूबाई नाम का एक गांव है। उस गांव के जितने भी लोग हैं उन सारे लोगों ने सिख धर्म अपना लिया है। गांव के अंदर सिख धर्म का प्रचार ऑटोमेटिक हो गया। देखिए, खालसा प्रगट होता है, खालसा पैदा नहीं होता है। पूरा गांव पहले हिंदू समाज या किसी अलग धर्म को फॉलो करता था। जब वो धीरे धीरे एक बंदा जुड़ा, दो जुड़ा, आज के समय उनका पूरा गांव अमृतधारी गुरसिख हो चुका है। उनके बच्चे गुरुद्वारे जाते हैं, पाठ करते हैं, बड़े बड़े पदों के लिए वो ट्रेनिंग ले रहे हैं। अगली खबर है वो तेलंगाना वाले गांव के खबर से भी बहुत बड़ी है। एनडीए के अंदर पंद्रह बच्चों ने अपना नाम चमकाया था। गुरसिख अमृतधारी रहधारी बच्चे थे जिनको निशान ए सिखी संस्था के द्वारा तैयार किया गया था। निशान ए सिखी एक बड़ी संस्था है खडूर साहिब के अंदर और आने वाले समय के अंदर इन्हीं पंद्रह के पंद्रह बच्चों को दोस्तों नौकरियां मिलने वाली है। दोस्तों, इसी के साथ मैं आपको अमृतपाल सिंह जी की भी खबर दे देता हूं। अमृतपाल सिंह जी जो हल्का खडूर साहिब से एमएलए हैं और इस समय आसाम के अंदर डिब्रूगढ़ जेल के अंदर बंद है। इनकी जो तारीख थी वो कोर्ट के अंदर तीन तारीख थी। तीन तारीख को इसके ऊपर कोई फैसला आना था, लेकिन अब इनकी जो तारीख है आगे बढ़ाकर इक्कीस कर दी गई है। अब इक्कीस को फिर से इनकी पेशी होगी और इक्कीस तारीख को देखते हैं कि पंजाब सरकार और भगवंत मान जी वहां पर क्या जवाब देते हैं। हरियाणा के अंदर लोगों ने बीजेपी का पत्ता साफ कर दिया है। दोस्तों, ऐसी खबरें सामने आ रही हैं जहां बीजेपी कहती थी वो तीन सौ पार चार सौ पार करेगी और इस बार हरियाणा के अंदर इनकी जो प्रेडिक्शन है वो भी धराशायी हो गई है। आइए, अब यहाँ पर काफी समय हो चुका है और Sonam Wangchuk की जो खबर है मैंने आपको नहीं बताई। तो Sonam Wangchuk जी का पता होगा। Sonam Wangchuk भारत के सबसे बड़े महान साइंटिस्ट आज के समय है और उन्होंने बहुत सारी खोज भारत को दी है, लेकिन वो प्रकृति को लेकर, नेचर को लेकर और लद्दाख के कई मुद्दों को लेकर एक लंबे समय से तकरीबन साल हो चला है वो प्रधानमंत्री मोदी और अमित शाह के साथ बातचीत करना चाहते थे, लेकिन भारत के प्रधानमंत्री, भारत के सबसे बड़े वैज्ञानिक को नहीं मिल रहे। दिल्ली पहुंचने से पहले इन्होंने एक रात पूरी गुरुद्वारा साहिब के अंदर गुजारी, डेरा बस्सी के गुरुद्वारा साहिब के अंदर। और वहां पर जब इनका इंटरव्यू लिया गया सेक्टर टीवी थर्टीन के द्वारा, तो इन्होंने उनके साथ क्या बातचीत की, एक धर्म के बारे में, सिखी के बारे में क्या-क्या बातें बोली, यहाँ पर हम इनको सुनने वाले हैं। आइए अब इनकी बात सुनते हैं और इसके बाद आगे की और खबरें जानेंगे।
जी, मैं बहुत प्रभावित हूँ पंजाब में, खासकर गुरुद्वारों में, सिख भाइयों में, बहनों में दो चीज मैंने देखी, जज्बा एक करुणा का, सबके लिए प्यार से जो भी हो पाए करना, और कुर्बानी का। तो ये जज्बा बहुत पहले से देखता आया हूँ, सराहता आया हूँ। इसे पंजाब में चलते हुए मैंने अमल में देखा, तो ये मुझे बहुत अच्छा लगा। मैं यही कहूँगा कि इस बदलती दुनिया में आप अपने मूल्यों को ना बदले। ये धर्मों में जो हीरे जैसे मूल्य छुपे हैं वो छुपी की छुपी रह जाती है और लोगों को बांटने में इसका मिसयूज, गलत इस्तेमाल किया जाता है। तो ये चीजें अगर ठीक हो जाएं तो जो गलत पश्चिम के विकास के मॉडल से हो रहा है वो हमें अपने प्राचीन परंपरा और धर्म से मिल पाएगी। अगर हम इस धूल मिट्टी को हटाकर इसमें जो मूल्य छुपा है उसका फायदा लें, ना कि एक दूसरे को नफरत करने का एक झंडा बना के उसका दुरुपयोग करें।
जी, जी, धन्यवाद जी।
धन्यवाद।
सो।
यहाँ पर Sonam Wangchuk जी ने सिख धर्म के बारे में बोली कि जो आज के समय सिख धर्म के उनको जो मूल्य है, सिद्धांत है, वो बहुत अच्छे लगते हैं। वो एक लंबे समय से सिखी के बारे में जानते, केवल आज नहीं कि गुरुद्वारे के अंदर आए और उन्होंने आकर यहाँ पर सोने की व्यवस्था देखी या लंगर की व्यवस्था देखी, इसी को देखकर वो मनमोहित हो गए। नहीं, वो सिख धर्म के मूल्यों के बारे में, सिद्धांतों के बारे में एक लंबे समय से जानते और कई बार इन्होंने सिख धर्म के बारे में बात की है और उन्होंने कहा है कि जिस प्रकार से आज सिख धर्म के अंदर अपने सिख अपने सिद्धांतों को फॉलो करते हैं, अगर सभी धर्म अपने अपने सिद्धांतों को फॉलो करें, अच्छे से फॉलो करें, तो इस दुनिया के अंदर कभी भी गरीबी नहीं आएगी। Sonam Wangchuk सरकार के खिलाफ एक बड़ा आंदोलन लड़ रहे हैं लद्दाख को लेकर। लद्दाख को भारत सरकार ने जब धारा 370 आर्टिकल जो जम्मू कश्मीर से हटाया था, तो उसके बाद इन्होंने लद्दाख को भी यूटी बना दिया था जम्मू कश्मीर के साथ। यहाँ पर इन्होंने एक राज्य को केंद्र शासित प्रदेश बना दिया और उसके बाद से इनकी जो लड़ाई है वहां पर शुरू होती है। गुरबाणी के अंदर भी नेचर को लेकर बातें लिखी गई है, पवन गुरु पानी पिता माता धरत महत। तो ये बातें जो है Sonam Wangchuk आज के समय हमें सिद्ध करते हुए दिखाई दे रहे हैं। और पिछले समय के अंदर जब Sonam Wangchuk ने लद्दाख से अपनी पैदल यात्रा शुरू की थी, तो जो बीते दिनों ये दिल्ली पहुंचे और वहां पर जाकर इनको दिल्ली पुलिस के द्वारा अरेस्ट कर लिया। Sonam Wangchuk हमेशा एक बात कहते हैं कि अपना जो एनवायरमेंट है, पर्यावरण है, इसे बचाओ, पहाड़ों को बचाओ और पानी को बचाओ। ये तीन पा ये बार बार बोलते हैं और यही पा को मैं एक बार रिपीट करने वाला हूं। आप सभी से विनती करूंगा कि आप सभी लोग अपने आसपास पेड़ जरूर लगाएं।
दूसरी बात, अपने आसपास जितना भी आप पानी वेस्ट करते हैं उस पानी को कम से कम वेस्ट कीजिए। तीसरी बात, मोबाइल फोन को फोन करने के लिए कम से कम उपयोग कीजिए। Sonam Wangchuk जी ने जिस प्रकार से सिख धर्म के लिए संदेश दिया, बहुत अच्छी बातें लगी दोस्तों। ये जो वीडियो है काफी लंबा हो चुका है, तो इस वीडियो को यहीं पर हम समाप्त करते हैं। आप सभी का धन्यवाद। आप सभी हमारे वीडियो देखते हैं, बहुत प्रेम करते हैं। मिलेंगे नए वीडियो के अंदर नई जानकारी के साथ। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह।